हलो फ्रेंग्स वेल्कम बेक तो माई यूट्यूब चैनल तो आज हम लोग करेंगे हमारा स्किटो विक्स की ने जो लाइक अपना क्राइटेरिया दिया था क्यालेडोर विक्स कंपन्जेशन की एक्स्टेंशन दि रहे इन्होंने क्याले कुछ कम्यां बताई जो कि हमने लास इस समझना रहे इन्हों और देखो अगर आपको यह समझना है तो आपको यह लास वीडियो देखनी 1 जो अपने पड़ेगी कि हिक्स का क्या था उट्रेंशन दॉक्स का प्यां यूडविक्स का बताई श्की एप्र श्कीटो विक्सक्रान दॉक्स के दर क्यां बताई और सब्सक्राइब किसी भी कंपन्जेशन क्राइब होनी चाहिए और दूसरा विवर्सल टैस्ट सब्सक्राइब होनी चाहिए और यह प्रिवर्सल टैस्ट क्या है कि इफ पी इस कैलेडोर हिक्स प्रैफर्ड टू क्यो तो इसका क्यो प्रैफरो पी से इसका उल्टा होना चाहिए मतलब अपिस से यह ओना चाहिए कि ऑनका किया होंकि रिवर्सल टैस्ट हमारा पास क्राइटेरिया तो फर्स्क्राइटेरिया उनें देडिया, क्राइटेरिया क्यो और शक्रेडोर क्राइटेरिया इसक्षि उग हो ? सेकेंड वोस की रिवर्सल टेस्स सेटस्पाइड हो रिवर्सल टेस्स मतलब अगर आप पी को प्रेफर कर रहे हो क्यों से तो इन एनी कंडिशन यू मस्ट नोट प्रेफर क्यों विल्टी कि आप किसी भी कंडिशन के अंदर क्यों को P से प्रेफरेंस नहीं देना है अगर ये बात पूरी हो जाती है तो हम कहेंगे कि P is skito whiskey preferred to क्यों तब हम मानेंगे कि P ने skatskim P को prefer दी skito whiskey ने above the क्यों अगर क्यों prefer ना हो P से in any condition कि यह सब क्वा आठाट सी ठाट2 रेफ्रेंस मिंड़ी तो नन्य गांफ UVT की सबोधें छाह मृता है जो है प्यूसरी मिंग प्रेफ्रेंस्ट ऑफ है यह अगर अब फिर प्रेफ्रेंस मिले तो ऑफ दूसरी मा उताट प्रेफ्रेंस थे शुज़ें को मालो यहां आप पीजा पसंद कर तूसरी बाहर में आप पर दूसरी बाह hein तूस्री बाहर में आप टाय आप बर्गर को प्रैफर नहीं करोगे Um eh you won't prefer burger above the pizza तो सीच रीज ली बात ही है कि अगर आपने एक पर इसको consistency का principle तो इसलिए प्र प्रेफरेंस देटी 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 प्रे भी कबिइगे किया पी के उपर चाहिए, वो रहले को प्रेफर ना किया जाए तो कल्एडर-Hicks compensation criteria satisfy होना चाहिए दूसरा reverse way test अब कल्एडर-Hicks compensation criteria क्या होता है वो अमने last videos में कर रहा है तो आपकी जो welfare economics की playlist बनी हुए आप उसमें जाएकर देख सकते हो क्या कमिया थी जो स्कीटो विस्की ने बताई और उसके बाद थर्ड इस वीडियो पर आना तब भी आपको समझ आएगा अगर आपको पहले से आता है तो आप डारेक्ली यह देख सो अब हम डारेक्ली रिवर्सल टैस्ट पे आते हैं तो सिंपल सी बात है क्या रिवर्सल टै कंडीशन को दिखाने के लिए उन्होंने क्या लिया कि दो इंट्रसेक्टिक यूपीसी को तो रिजेक्ट किया दा उन्होंने क्या लिए दो यूपीसी लिए जो की शिफ्ट बला कि एक यूपीसी है और दूसरी उसके ऊपर है शिफ्टिंग यूपीसी है तो ये यूपीस से कि talkinा या कि यहां पर का लिया गा ow ऊसों एक तो यह पर हो बेद तो इन्हों ने मांलो यहां लिया यहां पर यहां क्या उन्हें पैसे क्या एक पोई लिया की जा कि उन्हों से क्या प्पामशा है sorry कि याद आए यह कुछ कुछ थीक यह को क्यों पहेंद की इई सब्होसम कीज़ेदा है CT वने की ए और fright की चालेडोर हिक्स कंपंजेशन क्राइटेरिया के अगोडिंग तो अब क्या हुआ कि हमने क्या उसे एक सीधी लाइन डाली सब्सक्राइब तो एक तक क्या हुआ पास उसको अफादा हो यह से इतना फाइदा हुआए क्या हुआ है तो स् regime एक action approvedNow तो यहां से Caledon Hicks Compensation Criteria के according क्या हुआ हमारा कि कि जो S है, S is Caledon Hicks Preferred To क्या हूँ? यह अब रहा हम यह से भी लिख से है, T is Caledon Hicks Preferred To क्या हूँ? तो जो है, क्या हूँ से बेटर है, तो दोनों prefer किये जाएंगे Caledon Hicks के दोरा लेकिन अपि रिवर्सल टेस्ट पास होना रहा है, तो रिवर्सल टेस्ट क्या कहता है? रिवर्सल टेस्ट क्या कहता है कि Caledon Hicks वाली कंडिशन तो तुमने निकाल लिया तो तुमने निकाल लिया, S is Caledon Hicks Preferred To क्यो? अब होना, in any case, उल्टा नहीं होना चाहिए उल्टा इंडी सेंस, क्यों जो है, वो Caledon Hicks प्रैफर ना करे, S क्यों कर अब देखो, अब हम यहां पर बेसिकली सिर्फ इतना सा एक्स्पिन करते है अगर हम अब इन को देखें, तो अगर हम इन दो UPCs को देखें अब हम किसी भी तरीके से, क्यों से, किसी भी ऐसे प्वाइंट पर redistribution की थू नहीं पहुँच सकते हैं, जिससे की जो हमारा बैटर हो, S से यह देखो आपको देख लो, क्यों से हम इस CD UPC बे ऐसे प्वाइंट पर पहुँच सकते हैं, जो कि S से बैटर होगा जो कि S जो हम एक हाईयर UPC पर हाईयर थी UPC तो तोटा utility बादा है, जो हम इसा कभी नहीं होगा कि हम जो है कि क्यों से redistribution करें और हम कोई बैटर कोईंट ले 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 एस से इस इस एक पोसिबल तो यह हम इसे लिखना होता है कि कभी ऐसा नहीं होगा कि हम क्यों से कोई भी like redistribution करें और क्यों से ऐसे point बोल जाए जो कि S से better तो अब क्या reversal test पास होता दिख रहा हमको तो हम क्या बोलेंगे तो अब हम clearly कह सकते हैं कि हमारा reversal test भी पास होगया कि Hicks-Kalydor compensation criteria भी पास होगया तो अब बोल सकते हैं कि S is Calydor Hicks preferred to क्या हूँ ठीक है S is Calydor Hicks preferred to क्या हूँ if sorry S is Skito Whisky preferred to क्या हूँ if S is Calydor Hicks preferred to क्या हूँ and negation of S क्या हूँ is Calydor Hicks preferred to S तो अब स्कीटो Whisky कहेगा कि हाँ मैं prefer कर रहा हूँ S को as compared to Kew क्या हम क्या हूँ से वापिस S पे कभी प्रैफर नहीं करें तो कभी भी condition satisfied होथी तो चीदी सी बात उनों ने बस इतनी सी explain कि कि Skii To Whisky ने का मैं तब ही prefer करूँगा किसी भी चीज को दूसरे के उप़र जब हो इन एनी कंडिशन दूसरा consistency ब्रेक नहीं तो इलिए आपको जादा बेटर समझ दे के लिए आपको जो इसका स्कीटो Whisky का पैराडोक्स है वो पढ़ना पड़ेगा कि उन्होंने कैसे हिक्स वाले को जो है रिजेक्ट किया हिक्स वाले में लाइक निकाले और फिर उन्होंने अपना यदिवर्सल टेस्ट वाला फोंग दा ले यह जो कमी थी वह हिक्स वाले में कि उनका क्या हो रहा था एक बार अगर उन्होंने एक बुड को प्रैफर कर दिया दूसरे पे हम संतने मिन नियु और सिंऔर कहो तो आयएं के लिए की बीढर यहिं कहते हैं किनोक प्रविश प्रशन भीट करेणिया कि से वाली और स्कामी क्या गया कंटिस्ट नहीं और समय कमित्व को थे मैं स को तभी प्रेफर करुगा क्यphase को से, अगर को केल्डर ने प्रेफर किया क्य查 है और साथ ने इसका उल्टा ना हूं मेरे साथ व्हों जो हुँ कभी भी प्रेफर ना ओ अ sih तब मैं प्रेफर करुगा S को क्यों व्हों से अधर्वाइस अधर्वाइस आप मुझे लाइक वत्सब्स पे भी मैसेज़ करें तो थैंक्यू सो मच पर वोचिक माई वीडियो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब दी चैनल मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए टॉपिक के साथ बाइ बाइ